Raebareli में अवैध कच्ची शराब बनाने वालों के खिलाफ पुलिस की बड़ी कार्रवाई शहर कोतवाली क्षेत्र के अंतर्गत अहियारापुर में देखने को मिली है। यहाँ आपको बता दें कि इस गांव में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली। जमीन के अंदर खोदकर निकाली गई है कच्ची शराब और लगभग तीन क्विंटल लहन और 30 लीटर कच्ची शराब समेत बड़ी मात्रा में शराब बनाने की सामग्री को बरामद किया गया, जिसे मौके पर ही नष्ट कर दिया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पुलिस काफी मशक्कत के बाद जमीन से खोदकर अवैध कच्ची शराब को बरामद कर रही है। और आपको बताते चलें कि मौके से काफी भारी मात्रा में लहन और शराब बनाने के उपकरण भी बरामद किए गए, उन्हें मौके पर ही नष्ट कर दिया गया है। और इस वक्त लगातार पुलिस की कार्रवाई जारी है। अवैध शराब कारोबारियों पर पुलिस का जो शिकंजा है वो कसता जा रहा है। और देश में लगातार बढ़ रही महंगाई के खिलाफ गैस सिलेंडर और सब्जियों का काउंटर लगाकर हाथों में झुंझुना लेकर कांग्रेस ने इंदिरा भवन पर चौपाल लगाई है। इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए हैं उत्तर प्रदेश कांग्रेस के महासचिव और प्रतापगढ़ प्रभारी मुकुंद तिवारी। आपको बताते चलें कि कांग्रेसी उत्तर प्रदेश युवक कांग्रेस पूर्वी के पूर्व अध्यक्ष नीरज तिवारी, उनकी अगुवाई में कांग्रेस कार्यालय पर सभी फ्रंटल संगठनों के अध्यक्ष और पदाधिकारी समेत ये धरना किया गया है, जहां पर आपको बता दें कि काफी अनोखे तरीके से कांग्रेस पार्टी के तमाम पदाधिकारी यहां पर प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। यहां पर आप देख सकते हैं कि काउंटर लगाया गया है जहां पर सब्जियां रखी हैं और ये तमाम जो मंत्री हैं यहां पर हाथ में झुंझुना लेकर और गैस सिलेंडर की जो यहाँ पर तस्वीरें हैं, कटआउट्स हैं, वो भी लगाए गए हैं, सिलेंडर रखा हुआ है और लगातार बीजेपी के खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा है, सरकार पर हमला बोला जा रहा है। क्या कुछ इस दौरान कहते नजर आए पदाधिकारी, आपको भी सुनवाते हैं।
उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की प्रभारी हमारी नेता श्रीमती प्रियंका गांधी जी के आह्वान पर महंगाई के खिलाफ ये पूरे प्रदेश में आज चौपाल लगाया गया है। उसी क्रम में आज प्रतापगढ़ में कार्यक्रम सफलतापूर्वक चल रहा है। आज जिस तरह से केंद्र सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार की गलत नीतियों के कारण महंगाई चरम सीमा पर है। आज महंगाई होने के कारण आम लोगों के रोजमर्रा की चीजें जिस तरह से महंगे कर दिए गए, लोगों का जीना दूभर हो गया है। गैस सिलेंडर महंगा, सब्जियां महंगी, खाने का तेल महंगा, दूध महंगा, दही महंगा, दवा महंगा। अब ये सरकार महंगाई की पूरक बन गई है। ऐसी निकम्मी सरकार को हटाने के लिए आज प्रतापगढ़ में जबरदस्त आंदोलन चल रहा है।
कांग्रेस का हल्ला बोल है। श्रीमती प्रियंका गांधी वाड्रा हमारी राष्ट्रीय महासचिव प्रभारी उत्तर प्रदेश के निर्देश पर महंगाई चौपाल का आयोजन सभी जनपदों में ब्लॉक स्तर पर हो रहा है। आप सोचिए, कि ये भाजपा की सरकार जब कफन पर जीएसटी लगा सकती है, बच्चों के पेंसिल और रबड़ पर जीएसटी लगा सकती है, तो इससे क्या उम्मीद की जा सकती है। हम लोग की मांग है जितने भी जीएसटी लगे हुए हैं, जो रोजमर्रा की वस्तुएं हैं, उनसे जीएसटी वापस लिए जाएं। और आज पेट्रोलियम पदार्थों के दामों में आप देखिए बेतहाशा वृद्धि हो रही है। सौ के ऊपर पेट्रोल है, पंचानवे के ऊपर डीजल है, आज गैस दस सौ पचास रुपए में है। जब चार सौ रुपए में गैस सिलेंडर हुआ करता था, स्मृति ईरानी जी और भाजपा के बड़े-बड़े नेता सड़कों पर उतरकर सिलेंडर लेकर आंदो-, आंदोलन किया करते।
और इसी क्रम में रुख करेंगे बरेली की ओर, जहाँ सीएचसी और पीएचसी पर पैसे लेकर ट्रांसफर की लिस्ट का मैसेज बम बरेली में जाकर फटा है और आवाज आई है लखनऊ में। दरअसल योगी सरकार ने तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया, जिसमें डॉक्टर अनुपम कटिहार निदेशक लखनऊ के साथ दो सदस्य को लेकर बरेली पहुँचे। इसी बीच आपको बताते चलें कि बरेली आने के बाद उन्होंने सीधा ब्लॉक क्यारा सीएचसी पर छापा मारा है और सीएचसी पीएचसी ऑफिस की जाँच की गई। सीएमओ बलबीर ने अपनी ऑफिस में निदेशक की आवभगत के लिए तमाम तैयारियाँ भी कर ली, लेकिन लगभग चार घंटे जाँच चलने के बाद सीधे एंड हेल्थ ऑफिस में जाकर वो बैठ गई हैं। और आपको बता दें कि इस पूरे प्रकरण को लेकर कार्रवाई जारी है। और उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जनपद के पनियरा थाना क्षेत्र के रुदौलापुर गाँव में एक दिल दहला देने वाली घटना घटी। बता दें आपको कि कुछ लोगों ने यहाँ पर एक मां बेटी पर धारदार हथियार से हमला कर दिया और इस हमले में सत्रह साल की एक बेटी की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि उसकी मां गंभीर रूप से घायल हुई है। ग्रामीणों के द्वारा पुलिस को सूचना देने के बाद मौके पर पुलिस पहुँची है, जब बेटी के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया और घायल मां को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। डॉक्टरों ने उसकी हालत को गंभीर देखते हुए प्राथमिक उपचार के बाद गोरखपुर मेडिकल कॉलेज के लिए इस महिला को रेफर कर दिया। तो वहीं इस दिल दहला देने वाली घटना से पूरे क्षेत्र में सनसनी फैल गई है और मौके पर पहुँचे पुलिस के अधिकारियों ने तफ्तीश शुरू की। पुलिस अधीक्षक डॉक्टर कौस्तुभ ने बताया है कि अभियोग पंजीकृत कर आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए टीम बना दी गई है। जल्दी ही इन तमाम हत्यारोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
जनपद महाराजगंज अंतर्गत थाना पनेरा के रुदलापुर गाँव से पुलिस को सूचना प्राप्त हुई कि गाँव की पिंकी मधेशिया और उनकी पुत्री काजल मधेशिया उम्र लगभग सत्रह वर्ष को कुछ लोगों द्वारा धारदार हथियार से इनके ऊपर हमला कर दिया गया। इस सूचना पर पुलिस द्वारा मौके पर पहुंचकर पाया गया कि काजल मधेशिया उम्र लगभग सत्रह वर्ष की वहीं मौके पर मृत्यु हो गई है। वहीं रिंकी मधेशिया जो इनकी माता जी हैं, उनको चोट पहुँची है, जिनको तत्काल अस्पताल इलाज हेतु भिजवाया गया है तथा शव को कब्जे में लेते हुए अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है। इनके परिवार से प्राप्त तहरीर के आधार पर अभियोग पंजीकृत करते हुए अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु टीमों को लगाया गया है और जल्द ही घटना का अनावरण किया जाएगा।